Welcome back students. अभी तक हम लोग जान चुके हैं कि participle एक टाइप की nonfinite वर्ब होती है, एक ऐसी nonfinite वर्ब जिसको सेंटेंस में एडजेक्टिव की तरह यूज किया जाए। आज के लेक्चर में हम बात करने वाले हैं टाइप्स ऑफ Participles के बारे में, यानी कि इस टॉपिक से हमें पता चलेगा कि Participles के कितने अलग-अलग टाइप्स होते हैं। देखिए दोस्तों, participle टोटल थ्री टाइप्स के होते हैं, प्रेजेंट participle, पास्ट participle और परफेक्ट participle। शुरुआत करते हैं प्रेजेंट participle से। इसके अंदर दोस्तों सबसे पहले हम वर्ब की एक बेस फॉर्म के आगे आईएनजी लगाते हैं और फिर जो हमारी फाइनल वर्ब बनती है nonfinite वर्ब, हम उसको एडजेक्टिव की तरह यूज करते हैं। देखिए एग्जाम्पल है, he jumped from a running bike. अब दोस्तों हम कह रहे हैं कि वो एक रनिंग बाइक से कूद गया। यहां पे हमारा एक्शन क्या है, हमारा एक्शन क्या परफॉर्म हो रहा है, वो है दोस्तों कूद गया। यहां पे जम्प्ड हमारा एक्शन है। कौन कूद गया? ही, यानी कि सब्जेक्ट, और इनके बीच में रिलेशन है हमारा दोस्तों फ्रॉम अ रनिंग बाइक, जो कि एक ऑब्जेक्ट है। अब इसके अंदर दोस्तों हमें पहले तो एडजेक्टिव को पॉइंट आउट करना है। यहां पे एडजेक्टिव है हमारा बाइक को रिप्रेजेंट करने वाला वर्ड रनिंग, कि कौन सी बाइक? रनिंग बाइक। अब चेक करते हैं कि क्या ये एक participle है। देखिए दोस्तों वर्ब की बेस फॉर्म और एंड में आईएनजी, यहां पे रन वर्ब की बेस फॉर्म है और लास्ट में आईएनजी लगा हुआ है। मतलब कि ये एक ऐसी वर्ब है जो कि एक सेंटेंस में वर्ब का रोल नहीं प्ले कर रही, बल्कि एक नाउन को डिस्क्राइब करने के लिए वर्ड है, एक एडजेक्टिव है। तो यहां पे रनिंग एक प्रेजेंट participle है क्योंकि वर्ब की बेस फॉर्म है और एंड में आईएनजी भी लगा हुआ है। तो स्टूडेंट्स ये हमने प्रेजेंट participle को समझ लिया है। अब बात आती है पास्ट participle की। इसके अंदर हम वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज करते हैं एक एडजेक्टिव की तरह। बहुत ही आसान है। देखिए, the tired driver can not be safe. हम कह रहे हैं कि एक ऐसा ड्राइवर जो कि टायर्ड है वो सेफ नहीं हो सकता है। तो दोस्तों यहाँ पे नहीं हो सकता है, या, यानी कि ये कैनॉट बी, ये हमारी एक वर्ब है, एक्शन है। अब सेफ कौन नहीं हो सकता है? द टायर्ड ड्राइवर, ये हमारा सब्जेक्ट है और यहाँ पे ऑब्जेक्ट रिलेशन हमें बता रहा है सेफ, तो ये हमारा ऑब्जेक्ट है। अब दोस्तों यहाँ पे हमें वर्ब की थर्ड फॉर्म, ऐसी वर्ब की थर्ड फॉर्म जो कि एडजेक्टिव का रोल प्ले कर रही है, वो पास्ट participle होगा। चेक करते हैं यहाँ पे दोस्तों एडजेक्टिव क्या है। देखिए ड्राइवर को डिस्क्राइब करने वाला वर्ड टायर्ड, कि कैसा ड्राइवर, एक टायर्ड ड्राइवर। और क्या ये जो वर्ड है टायर्ड, क्या ये एक वर्ब की थर्ड फॉर्म है? हाँ दोस्तों, हमारी मेन वर्ब होती है टायर, यानी कि थका हुआ। अब उसकी एक थर्ड फॉर्म होती है दोस्तों टायर्ड, यानी कि ये टायर्ड वर्ब की थर्ड फॉर्म है जो कि ड्राइवर की एक क्वालिटी बता रही है, उसको डिस्क्राइब कर रही है। तो इसीलिए ये एक एडजेक्टिव है और एक ये पास्ट participle की तरह एक्ट कर रहा है। तो दोस्तों ये हमने प्रेजेंट participle और पास्ट participle को समझ लिया है। अब बात आती है परफेक्ट participle की। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है दोस्तों। इसके अंदर हम क्या करते हैं, हैविंग या फिर हैविंग बीन, ये दो वर्ड्स हैं। हम इनके आगे वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज करते हैं। और जब ऐसा करने से हम एक ऐसे एक्शन को डिनोट करें जो कि ऑलरेडी हो चुका है, तो हम कहते हैं कि ये एक परफेक्ट participle है। इसके अंदर दोस्तों बहुत बारी ऐसा हो सकता है कि हमें लगे कि ये तो एडजेक्टिव की तरह काम नहीं कर रहा, परंतु दोस्तों वो इनडायरेक्टली एक एडजेक्टिव की तरह काम कर रहा होता है, पर वो एक ऐसे एक्शन को रिप्रेजेंट करता है जो कि हो चुका है। एग्जाम्पल से समझते हैं। देखिए, having edited the file he fled away. अब यहां पे दोस्तों ही फ्लेड अवे, वो भाग गया, ये हमारा मेन सेंटेंस है। इसके अंदर फ्लेड एक हमारी वर्ब है, कौन भाग गया? ही, और उनके बीच में रिलेशन है अवे। अब दोस्तों इस पूरे सेंटेंस को डिस्क्राइब करने का काम कर रहा है हैविंग एडिटेड द फाइल, या फिर हम ये भी कह सकते हैं कि फाइल को डिस्क्राइब करने वाला कि क्या हमने फाइल के साथ क्या किया, उसको एडिट कर दिया। तो दोस्तों ये जो हमारा पूरा फंक्शन है ये एक एडजेक्टिव की तरह इनडायरेक्टली रोल प्ले करता है और इसी के अंदर हमारा एक परफेक्ट participle छुपा हुआ है। देखिए हैविंग और या फिर हैविंग बीन, इसके आगे हम वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज करते हैं। यहाँ पे ये रहा हमारा हैविंग और फिर हमने एडिटेड, जो कि एडिट एक वर्ब है हमारी, उसकी थर्ड फॉर्म है। हमने हैविंग एडिटेड ये यूज किया है, जो कि एक दोस्तों हमारा परफेक्ट participle है, क्योंकि यहाँ पे ये एक सेंटेंस को या फिर उस फाइल को डिस्क्राइब करने का काम कर रहा है। तो दोस्तों ये हमने Participles के तीनों टाइप्स को समझ लिया है। अब आपको टाइप्स ऑफ participle में कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए। फिर भी दोस्तों हमने ये जो भी नॉलेज गेन की है इसको अगर हम टेस्ट करेंगे तो हमारे सारे डाउट्स और भी क्लियर हो जाएंगे। तो इसीलिए दोस्तों मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि नोट सेक्शन में जाकर इस टॉपिक पे बेस्ड जो एक्सरसाइज है आप उसको सॉल्व कीजिए। नेक्स्ट लेक्चर में हम उसको डिस्कस करने वाले हैं। तो इसलिए दोस्तों मिलते हैं अगले लेक्चर में।
स्टूडेंट्स, आई एम श्योर आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। तो इसी तरह से इंटरेस्टिंग तरीके से अगर आप सारे कॉन्सेप्ट्स, थ्योरीज, डिफरेंट चैप्टर समझना चाहते हैं तो डाउनलोड करिए PuStack app, क्योंकि इस ऐप पर आपको बहुत कुछ मिलेगा। सैम्पल पेपर्स हो, टिप वीडियोस हो, different lectures, back exercise solutions, बहुत कुछ। So what are you waiting for? Download PuStack app.